मुझा आज कहें इस प्रवोचन के पहले शास्त्र बेट करने के लिए कि हम निमंत्रित करते हैं बमन राओ जी तात्या राओ जी बेंटसुरे जिन्तुर प्रभाकार राओ जी वाइकोस जिन्तुर इन्वन्य एक लाक 11111 रुपह की कलेश की स्विकृति दिये हैं वे आये आए और आचरसी को शास्त्र बेट करें पुवन कुसुम प्रियंम राव खर्शित जैन मंबई मंबई हटकरगा उन्होंने भी एक लाग ग्यारादर एक सो ग्यार रोपे की कलिश की स्युकृति दिये वे भी आए से परिवार और आचासी को शास्त्रभेट करे स्रीमान आनंद मौजिलाल जी जैन नागपूर इन्होंने भी एक लाग ग्यारादर एक एक सो ग्यार रोपे की कलिश की स्युकृति दिये वे भी आए और आचासी को शास्त्रभेट करे अरून अरूनलाल पन्नालाल जैन सव लता अरूनलाल जैन कुसुंबा सप्तम प्रतिमाधारी वे भी ब्रा बाल ब्रमाचरी ममता दीदीजी सुरेका दिलीव कुमार जैन कु इसकी स्युकृति दिये वे भी आए और आचासी को शास्त्रभेट करे अरून दीपचंद जी दिनेश चंद्र जी अजित कुमार जी अमन जी जैन अग्रा निवासी इन्होंने भी एक कलिश की स्युकृति दिये वे भी आये और आचासी जी को शास्त्रभेट करे अरूनला तोठारी सोलापूर इन्होंने एक खात्माग मशीन की सिकृति दी है वे भी आये और आचार्जी के चर्णों में स्रिपल आरपन करके आशरवात प्राप्ते करें अगरा वाले जो अगरा जैन समाज कमल नगरा कमल नगर अगरा संजे जी रूद दीपेश जी जी इनको यहर साल समय शिकर जी को यातरा लेकर के जाते हैं इस साल भी करवा रहे इसके लिए आशरवात प्राप्ते करें वे भी परमपुज्य मुनिस्री प्रयोग सागर जी महाराज इनके ग्रेस्त जीवन के माता पिता सनावत से सुदिर जी चवुदरी और परिवार आए वे भी आए और आचासी के चरणों में स्रिपल आरपन करके आशरवात प्राप्त करें कुमार भाई शाह भावनगर घोगा पालिताना अद्देक्ष इन्होंने भी एक कलेश की स्विक्रूती दी है वे भी आए और आचासी के चरण आचासी को शास्त्रवेट करें प्रकास तंदीब बरदात्या बिलवारा राजस्तान इन्होंने भी ऑनलाइन एक लाग ग्यार 1111 रुपय का एक कलेश की स्विक्रूती दिये हैं इन सब लोगों को धन्यवाद कि प्रयोग सग्रम रजियों परिवर चली परिवार चली जाले चलाव पूजन करूँ पूजन प्राइब करते हैं फूजन शुरू करूँ हां सब को सादर जाजी नेंद्र जै बलू संची रोमनी आचारी गुर्वर श्वे विद्या सागर जी महराज जी की चरिनों में जिन्दगानी मेरी यही कहानी सुनते जु मेरे गुर्वर होती महरबानी चरिनों में जिन्दगानी मेरी यही कहानी सुनते जु मेरे गुर्वर होती महरबानी पाकी तेरे चर्ण यहाँ मन का जो फूल खिला याद रखोगे हर दम गुरू का जो दर्श मिला मिले गुरू ऐसे कहा पूजन पराणप लुष्ट आचारी शिरी जी के चर्णों में मैं जुका रहा अपना माथा जिनके जीवन की हर चरिया बन पड़ी स्वयम ही नवगा था जैना गम का वह सुधा का लश जो विखराती हैं गली गली जिनके दर्शन को पाकर के खिलती मुर जाईर दैकली ओम्रूम परंपुज्य संत शर्मियाचार गुर्दी विद्या सागर्जी मामनिंद्र आत्र आत्र सवल्टिति आवाननम आत्र तिट गृत अस्तापनम आत्रम सन्नितो अस्तापनम सनदी करनम संसारिक विशियों में पढ़कर मैंने अपने को भरमाया इस राग ध्वेश की वैतरनी से अब तक पार नहीं पाया तब विद्या सिंदु के जलकन से भवकाल शिधोने आया हूँ आना जाना मिट जाए मेरा यह बंध काटने आया हूँ ओम्रुम परम्पुज संत शुर्मनियाचर गुर्दे विद्या सागर्जी मामनिंद्रायों जन्म जरा मृत्यु नाश्नायों जलम्न रोपामिती स्वाहा क्रोध अनल में जल जल कर अपना सर्वस्व लुटाया है निजिशांत स्वरूपन जान सका जीवन भरे से भुलाया है चंदन समशी तल तापाने अब शर्ण तुम्हारी आया हूँ संसार ताप मिट जाए मेरा चंदन वंधन को लाया हूँ जड को ना मैंने जड समझा नहीं अक्ष निधी को पहचाना अपने तो के वल सपने थे ब्रहम और जगत का भटकाना चरिनों में अरपित अक्षत है अक्षय पद मुझे को मिल जावे तव ज्यान अरुण की किरणों से यहरी दय कमल भी खिल जावे ओम रूम परंपुज्य संत शुर्मनिया चैर गुर्दे विद्यासा गर्जी मामुनिंद्राय अक्षय पदप्राप्ते अक्षय तमन रोपामिती स्वाहा इन विशय भोग की मदिरा पी मैं बना सदा से मत वाला तुरशिना को मैंनी तुर्प्त करिं उतनी बढ़ती चाज वाला मैं काम भाव विद्वन्ष ही मन समन चड़ाने आया हूँ यह मदन विजेता बननस के यह भाव रिदय में लाया हूँ ओम रूम परम पुझ्य संत शर्मनिया चार गुर्दे विद्या सागर्जी मामुनिंद्राय अक्क काम बानुनाशनाया पुश्पमने रोपामिती स्वाहा इस शुदा रोग की व्यथा कि था भव भव में कहता आया हूँ अति भक्ष अभक्ष भरे फिर भी मन तरप्त नहीं कर पाया हूँ नैवेद्य समर्पित करके मैं त्रशना की भूक मिटाऊंगा अब और अधिक ना भटक सकू यह अंतर बोधी जगाऊंगा मोहांदिकार से व्याकुल हो निज को ना मैंने पहचाना मैं राग द्वेश में लिप्त रहां इस हाथ रहां बस पच्छताना यह दीप समर्पित है मुनिवार मेरा तम दूर भगा देना तुम ग्यान दीप की बाती से मम अंतर दीप जला देना इन अशुब कर्म के गेरे हैं अने अब यह माना था बस आप कर्म तज पूज कर्म को चाह रहा अपना ना था शुब अशुब कर्म सबरी पुदल है मैं इन्हें जलाने आया हूं इसलिए तब चर्णों में अब दूप चढ़ाने आया हूं भोगों को इतना भोगां की खुद को ही भोग बना डाला साध्य और साधक का अंतर मैंने आज मिटा डाला मैं चिंदानंद मैं लीन रहूं पूजा का यह फल पाना है पाना था जिसके द्वार वह मिल बैठा मुझे टिकाना है जग के वैभव को पाकर मैं निशी दिन कैसे अलमस्त रहा चारों गतियों को ठोकर की खाने में भी अभव्यस्त रहा मैं रहूं स्वतंत्रक याता द्वाता मेरा पर ये नाता है कैसे अनर्ग पद पाजाओं यह अरुन भावना भाता है ओम्रुम् परंपुज्य संत शुर्मने आचर गुर्दी विद्यासागर्जी मामनिंद्रायों अनर्ग पद प्राप्तेयों रुन्पन प्राम्पुज्य संत शुर्मने आचर गुर्दी विद्यासागर्जी मामनिंद्रायों ऑनर्ग विद्यासागर्दी झालापूरुनार्ग मेरू पामितिस या संजेजी म्याकस अल्ड comunque जी अग्र वाल पंकजी अग्रवाल आये वे भी आये और आचासी के चरनों में इस रिपल आरपन करके अशिर्वात प्राप्त करें आचारि भगवन के चरनों में त्रिवार नमस्तु कृत्वी निविदन करते हैं आज की स्पावन बेला पर हम सब लोगों को दूदित करे नमस्तु भगवन नमस्तु नमस्तु ओम नमस्तेव्या ओम नमस्तु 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 नमस कि बैठ जाएं आप लो आपके पुर्चिनी जी तो खड़े हैं आप लोगों ने अनुभव किया होगा आज तो यह अनुभव थोड़ा सा मेहंगा हो गया है कि कूप में से पानी निकालते हैं सरोपर्थम उस कुवे में खाली घड़े को भेजते हैं और भेजते समय हमें ज्यादा सावधानी के आवस्रक्ता नहीं और उसको छोड़ देते हैं कि इतना ध्यान रखते हैं कि वह वह वैश्य तो डूबेगा नहीं क्योंकि वह खाली है घड़ा जब वह पानी में चला गया उस समय उसके रस्षी को ऊपर थोड़े से खेंस लेते हैं तो उसके मुख में से पानी भीतर पहुँचना प्रायरंग अब इसमें ध्यान देने की आवस्रक्ता है जब वह घड़ा फूर्ण रूप से पानी से भर जाता है तो थोड़े से नीचे और चला जाता है फिर इसके उपरांथ आप उसको ऊपर की और खेंसते हैं खेंसते समय आपको कोई परिस्रम नहीं होता क्योंकि वह थोड़े से भीतर भी पहुंचा है जो ही वह पानी की बाहर आ जाता है तो ही आप लोगों को स्रम का अनवो होने लग जाए अब पूछना ये है जब घड़ा पूर्ण भर गया है और पानी में था उसमें स्रम क्यों नहीं लगा और बाद में क्यों कभी आप लोगों ने सोचा इसके वारे में नहीं वह भीतर जब रहता है घड़ा पानी के भीतर और उसको खेंसते हैं तो चूंकि वहाँ पर हवा का दबाव इतना नहीं रहता जितना की बाहर उपर आने के उपरान केवली इसमें हवा हवा ही है आप लोग बैटे हैं अपनी शक्ति से नहीं किन्तु चारों तरब से हवा आपको क्या कहते हैं ज्ञान के अंसार गुरु त्वाकर्शन जिसको वोग तो यह निश्चित है कि वह भारदार हूते हुए भी भरा हुआ हुआ हुटे हुए भी उसमें हवा की कमी होने के कारण आप बहुत जल्दे उसको उपर उठाते किन्त केवल पानी छूट गया और केवल हवा में वह घड़ा आ गया तो उस समय आपको पसीना आएगा आप अपने खड़े होकर कि उसको खेंच नहीं सकते किन्तु कैसे करते हैं पीछे की ओर अपने आपको समालते रहते हैं ताकि वह नीचे से उपर तक घड़ा आ जाए इसमें आप लोगों को बहुत शक्ती लगाने पड़ती है क्योंकि कीवल यहां पर हवा रहते हैं वहां पर उस घड़े को कैसा खेंचा जाता सामने नहीं खेंच सकते सामने बोटे ही संभावना है वह आप कोवे में चले जाए इसलिए आप ऐसे उसको खेंचते हैं जिसके दोरा अपना भी सयम बना रहे अब हवा की कारण आपका भार है यह शुद्ध होता आप जब तेह रहेंगे उस समय में भी आपको कुछ भी नहीं लगता किन्त भीतर से बाहर आते ही आपको जोर लगाना पड़ता है संसार के बहुत सारे वस्तुयें जिसके आकरसन से आप बहुत परिशान हो रहे हैं आपकी वेट के बारे में कभी सोचा आप लोगोंने कितनी बेट हैं आज तक सही किसी को मालूम नहीं पड़ा कई इंजिनियरों के सामने भी हमने यह बात रिखी है संबव है वो इसके बारे में सोच रहे होंगे यहां से जो उपग्रह छोड़ा गया है तो वहां अपने कक्ष की जब बाहार हो जाता है तो वहां पर उसकी बेट समाप्त हो जाते जो पहले वीट साथ वो वहां पर नहीं रहते क्योंकि वहां पर जब उपग्रह के साथ चले गए थे लोग उसमें तिन चार थे वहां पर जाने के उपरांद प्रयोग किया तो जो जहां पर रकते होँ जमीन पर नहीं आती किन्तो अधर में ही रह जाती है क्यों वहां हवा का दबाव नहीं कम है इसलिए तो इसका अर्थ यह है कि मान लो आपकी वेट भार 60 किलो है वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ भार रहित होगा भार रहित होगा तो रोग भी होना चाहिए जैसे और कोई भयानक रोग होते हैं आपके शिरी के वेट भार जो है कम हो जाता है कभी कभी बढ़ भी जाता है कुछ लोग घटाना चाहते हैं तो कुछ लोग बढ़ाना चाहते हैं जब परेशानी होने लग जाते हैं तो यहाँ वेट कहां चला गया वह रोगी हो गया नहीं फिर भी वो भूजन तो पूर्ण कर रहे हैं, भूक भी लग रही है, किन्तो उनके बेट कहां चला गया, आप दूसरे के माध्यम से बेट को पहचान रहे हो, यदि यहाँ हवान नहीं रहेगी, विरलता आ जाएगी, तो आप गिरोगे भी नहीं, धीरे धीरे जैसे जैसे उपर उपर चले आते हैं, कक्ष के बाहर जाने के उपरांट, वहाँ पर अपने आपी वुपग्रह भी घूमने लग जाते हैं उनकी इंदन के माध्यम से, नीचे रहते हैं, तब तक जो है उसको बहुत मेहनत के साथ उपर पहुँचाना पड़ता है इसमें जादा खर्च होता ऐसा हमने सुना, आत्मा का भी सवाव नीचे रहने का नहीं है, हलका है मुद्धू, नहीं समझें, किन्तो शरीरी के कारण ये गुरुत पाकरशन चारों तरफ से आपको खेंच रहा है, वहाँ गुरुत पाकरशन अलग है, और गुरुओं का आक पारशन अलग है, तो उसमें वेट के उद्श्टी रखी जाती है, लेकिन यहां पर वेट नहीं है, यहां पर तो विरलता है, दमाव नहीं है, तो आपके या शरीर के वेट, आपके वेट भार वस्तता है, सापेक्षुत है, हमाँ चारों और से आपको जखड करके रखा है, और जहां जारा हो जाए, तो भी गड़वडी, जहां पर पूरी जूप से विरलता आ जाए, तो भी गड़वडी, किन्तु कक्षिस से बाहर चले जाएंगे, तो कोई भी गड़वडी नहीं होती, तो इसलिए आकर्शन और आप खेचे चले जा रहे हैं, आप चाहते हैं उपर उठना, लिकन नहीं उठवाटे हैं, पानी में तो तेराव, तेर करके उस कलाके माद्यम से दूबता नहीं, लिकिन ये जहां रखो, आप हवा में क्यों नहीं तेर थें? महराज हम विमान में बेढ़ जाते हैं तो तेर नहीं जैसे ही आनुवव होता है, लिकिन वहां पर ये भी आपको डर रहता है, कहीं ऐसा नहीं, कहीं ऐसा नहीं क्या मतलब? महराज आज सो विमान से यातरा करना है, सक्षेम पूर्वक महीं उस यातरा को पूर्ण करनू, धुक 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 बनाए रहता है, वह क्यों है? इसलिए है, वह क्रुत्र में विमान है, स्वाभा भी किमान नहीं, थोड़े से भी मशीन में गड़वड़ी आ गई, पेटर हो, तो भी वह काम में नहीं आएगा, एकदम वह आपको नीचे की उर खेंचेगा, आप उपर की उर क्यों नहीं खेंचते? अपने आपको बोलो, नीचे की उर क्यों आते? तो वह कहते हैं, उट पतनम पतनम प्यवर्दति, उपर ही उट जाता है, और नीचे भी आ सकता, इसको पतन बोलते हैं, हम लोग दूसरी के संपर्द में आने से, जहां सांसारिक मुह के आकर्षनों से, हम पतन की उर चली जाते हैं, और हम हलका हो जाते हैं, तो उपर की उठ चली जाते हैं, तो संयोगा भावात, उठ पतनम, संयोगा जब अभाव हो जाता है, तो हमारा ओर्द गमन अपने आप ही हो जाता है, यह कई बार हमने कहा है, हम उपर उठना चाते हैं, लेकिन भार को लेकर की उठना चाते हैं, तो भार को यह उठना चाते हैं, भार सहिट, तो यह ध्यान रखना, आप उपर नहीं जाख सकते, किन्तु नीच्छी की ओर ही जाएंगे, आप कहा जाना चाते हैं, बताओ, उप सब जगह वाहनों के लिए रास्ता बने हुए है लेकिन विमान का कोई रास्ता नहीं हो था कि वह कहीं भी जा सकता इतना आवस्ता है कि उसकी बहुत बंदन है इस रास्ते की निरमान करने के लिए उस विमान को तो त्यार किया है लेकिन रास्ता का विमान नहीं कर सकते हैं वर्षाप अगर होने लग जाती है तो विमान को नीचे उतरने के आवस्त्ता पड़ती है कभी कभी दोह नहीं उतर पाती है तो गिर जाते हैं ऐसे क्यों होता है चुंकि हमने दूसरे वस्तों के साथ उसको बांदने का प्रयास किया है आज तक इसके बारे में आप नहीं सोच पाए होंगे इसको सोचना पहले प्रारभ करते जब चक्कर आने लग जाता है तो गिरता है ने समझें जब चक्कर आने लग जाता है तो गिरता है किसका अभाव है वहां पर पानी भी है हवा भी है सब कुछ है शरी में शक्ति भी है लेकिन चक्कर जब आता है उस समय गिरने लग जाता है तो ये कौन सा आकर्शन है जिसकी कारण आपको संतलित कर देता है हम सुचें जितने भी वस्तु हैं वह वस्तु हमारे लिए हानिका रख भी है और नाव प्रत भी है ये डूनों के पीछे यह की मातर है हमारा आकर्शन ये आकर्शन और उतकर्शन अपकर्शन आदी आदी हैं इसमें आप लोग उल्जे रहते हैं जब आपके पास पैसा ज्यादा होता है तो क्या करते हैं आप लोगों बोलो दान भी करते हैं लिखें आदान की मातरा ज्यादा रहती है और दान की मातरा ऐसा क्यों होता है मतलब हम उसको कम तो करना चाहते हैं कम कम करते हैं तो जब वहां भर जाता है तो कम करना चाहते हैं एक्दम भरोगे तो गड़वार है लैंप में या दीफक में पूरा पान तेल भर दो क्या होगा है वहां किसी प्रकार से जलेगा नहीं बुझ जाएगा क्योंकि उसमें हमें तेल तो डाला लेकर अनुपार से नहीं डाला अनुपार से बाहर हो गया तो वह हवा के अभाव में निश्चतर उसे बुझ जाएगा और थोड़े से कम रखेंगे तो वह प्रकार्शत हो जाएगा प्रकार्शत करना चाते हैं तो उस दीफक में तेल को नापतोल करके ही डालना पूरेगा अन्यसा हम उसके प्रकार्श को कभी भी प्राप्त नहीं कर पाथें इसलिए आप लोग हर भुस्त के बारे में सोचों जो आपके लिए लाप्रद है गोई हानी का रख भी हो जाता है लेंप यही मानलो थोड़े सा फवक ने लग जाएं फिर देखो उपर भी यही दोती रखी तो दोती को भी वह जलाना प्राइड़म कर देगे इसलिए साउधानी रखो पेट्रोल एक ऐसी वस्तु है जिसको यदि पास है पेट्रोल और यहाँ पर थोड़ी से मानलो में चुछ से दीपक कर रिया तो वहां तक वह पकड़ भी सकता है आपके पास ऐसी भाव है कि वह पकड़ने को चला जाता है वस्तु आपके ओर आती है क्या हम वस्तु की ओर जाते हैं थोड़े से बता दो जल्दी है हम जाते हैं किसने कहा कि जाओ यह क्या है वो खेंसा है माराज खेंसा है तो सब को खेंसना चाहिए आपके जाते हैं आंक नहीं इनको आप ऐसा करो अपने संतान की उफर भी इस सिक्षा को अवस्थ देजेला यदि यह संस्कार उसके उफर पढ़ जाए तो कहेगा पिशाजी इतना ही पर्याप्त से फिता दी दो, इन शाका और बड़ाना चाते हैं स्धंटरिये तो दो खड़न ने करना करना चाते हैं और दुकान है तो और अन्यत्र विटा तू uży चली जौँ ब बढ़ा है वहां का और बड़ा चक्र है वहाँ पर एक केला 100 रुप में आता बताता है तुम्हारे सारी सारी कमाई खर्चा में ही चले जाए इसलिए जाना पैसा एक प्रकार से वस्तुवों को बहुत आस्मान तक ले जाएंगी कोई खरीद नहीं सकता जाना पैसा ठीक नहीं है बलके पैसा कम रहे तो उसमें आनन आओ रहा है क्योंकर कोई चोरी चोरी कैसे करेगा खाई नहीं अपने आनपाद सहीं जितना आप संग्रह करेंगे उतने ही आप और और उसकी ओर खिस्ते चले जाएगे तिरेंच बगरे नोट की बंडल की ओर नहीं जाता है और आप तिरेंच इसे कोई गढ़ा भी है सामने पैसा रख दो आप क्यों आकर्ष्ट हो जाते हैं इसमें धन है और इसके द्वारा सब कुछ खरीदा जा सकता है जान रखो यह वह भी व्यक्ति है आपको यह खरीज लेगा अब क्या करोगे यह दास प्रभर्ति क्राई विक्राई की प्रभर्ति बहुत होशारिश से करना चाहिए अर्थ के कारण यह ऐसा हो रहा है अर्थ के लिए आप है या आप के लिए अर्थ के आवश सकता है जीवन जीने के लिए यह सारी सामगरी है यह सब विद्या कलाएं पूर काल में समझाए जाते थी सिखाए जाते थी आज यह सारक सारा समाप्त हो रहा सुना हमने वैशा कैसे आएगा अरे जाओ देंक में जाओ लोन लियाओ पहले की लोग लोन नहीं जानते थे और आज यह अनिवाय तक्तु हो गया आज देश की उन्नटी होती है अर्थ के द्वारा यह गलत धारना है लोन हरी के लिए आज विद्या भी पढ़ते ही शिक्षा लेते हैं तो लोन दुकान खोडते हैं तो लोन नेशन मकान बनाते हैं तो लोन शादी कराते हैं तो लोन और क्या क्या करते हैं सभी लोन गाड़ी खरीते हैं तो लोन वह आती कंपने आपके पास ले लो ले लो इसनी चूट है आपको कि चार-पांच वर्ष भूब में हमारे सामने एक घटना सुन्दे में आ गई कि सिंगापूर क्या और कोई भी स्थान होगा तो उन लोगों ने वहां के कंपनी इत्या दिखने आपके लिए अच्छा है कि दो तिन साज में अपनी काड़ी हो जाएगे जब वह धीरे धीरे उसकी परदर्ति से लोन चुकाने के लिए वह आ गए तो नहीं सोचा कि इसको तो हम करीद सकते ही नहीं और हमारी कर्ज लोन लेने के परदर्ति छूटेगी नहीं तो उन सबने ये निरने ले लिया आज सुबह उठना जो दोग उठे ने उससे पूर में सभी गाड़ियों को फ्लेटफार्म के रूप में खड़ी कर दू और चाबे आदिव उहीं पर रख दू और चले लो उससब चले गए बार में सोचा य कोई भी नहीं विदा क्योंकि आपने उनको गर्जदार बुनाया ऐसी हो रही है प्रत्यक डिश में सुथी इसलिए पहले के लोग पहले रखते थे सोना चांदी फिर बार में किसी के पास से कुछ पैसा लाटे थे सुनने में आया खेद जैसा हुआ नहीं खेद नहीं यह समझने की बात है एक अरवी पैसा रूप रुपए आपके बैंक में रखे गए हैं तो यह पहले से लिखवा देते हैं कि शिवी प्रकार से इस बैंक में कोई गड़बड़ी हो गई तो आपके लिए केवल एक लाख सुपए मिलेंगे आपका धन का अउमूलन आप की द्वारा हो रहा है सुन रहे हो माटा पिटा आप लोगों को पढ़ाते हैं पैसा पूरा लग जाता है लेकिन उसको कुछ मिलता नहीं अनुभव नहीं है तो रोजगार भी नहीं मिलता तो रोटे रहते हैं ये रोलाने में कारण आप ही है ऐसा नहीं करो क्योंकि मुद्धा का अमूलन एक दिन आपको खा जाएगा अरब रुपे हून करके भी आप एक ही लाग के मालिक हैं पहले लोग कुछ लेना चाहता हैं तो वहां मूच की बाल रखते थे अन्यता नहीं लेना क्योंकि जब मैं इसको चुकाऊंगा उस समय अपने मूच की बाल को वापिस ले जाओ स्वाविमान का प्रतीक था आज से कोई मूची नहीं लगता लोड ले लेकर के आप जी रहे हों ये ठीक ने करदार मनना जीवन में कोई सफलता नहीं है स्वाविमान रखो स्वासित रखो किन्तो कोई भी व्यक्ति सोर देखने ही रहा तो क्या कर सकते हैं लेकिन देखने के उपरा समझ में आ जाता है तो कुछ कहते हैं आप लोग सारे सारे दुखी है मराज बहुत दुखी है कोई एकार व्यक्ति तो सुखी लिया हो ना सभी ऐसे ही है तो ऐसे कैसा होगा, तो सब के उपर उसका प्रुभाव पढ़ रहा है, पढ़ चुका है, उसलिए आप कर्ज लेने के बारे में अवस्य सोच लेना, महराज सरकार ही नहीं सोचते तो हम क्या करें, सरकार यह जिनों सोचते तो सरकार के बारे में आप भी सोच चकते हैं, आप ही लोगों ने तो सरकार बना करके वहां तक भेजा है, जैसे बच्चे को अपने भेज दिया पढ़ने के लिए, और उबहां दो-तीन साल में कोई भी उन्नतिन नहीं की, बेठा, बेठा, आजाओ, अब तुमारे लिए, मूटर साइकल है, साइकल है, इचके कोई आफशक्ता नहीं है, तुमारे लिए तो अब दो पाएं से बैलेंस नहीं रह रहा है, तीन पईया वाला लियाओ, तीन पईया किसको होते, बस रिक्षा, उसमें बेठा चलाओ, अब नहीं मिलेगा, इसी लिए कहता हूँ, आप बच्चों को ऐसे संस्कारिट करिये, उनकी मुद्रा का अव्मूल ना हो करके, उसका दिकार सो जाए, यह अव्मूल की पद्धि कहां कैसी घुस रही है, इसको भी जानने के आवस्च सकता है, दो बाते कहा करके छोड़ देता हूँ, कि सतन्ता मिलने से पूर में यहां पर बैंक खुल गई थी, इंडियन बैंक, आज उसके 26 सो से भी ज़्यादा शाखाएं हैं, किन्तों उसका नाम इंडियन पड़ा, इसी प्रकार, सतन्ता से पूर में 15 वर्षे आई चारिक, एक भार्त्वी बैंक खुला, सतन्ता से पूर में इसको खूलने के क्या वस सकता थी, इसके बारे में आप सोचो, यह निति कहां से हैं, यहां सतन्ता तो देने पड़ेगे इनको भारत को, किन्तों आर्थिक भूज से हमेशा हमेशा पीडित रहेगा, तो हमारे काम हो जाएगा यहां लिखित में हैं किताब में लिखी गई है एक गांदी जी के अनन्य भक्त तो नहीं लेकिन गांदी जी उनको विशेई सुरुप्टे राजनिते में अग्रहने मानते थे और वो दादा भाई नौरोजी थे उन्हें यही कहा कि इसकी क्या वस्चक्ता थी पहले से ही आपको अर्ष्ट का अव्मूलन करने के लिए यह सम योजना बनी हुई है और व्यापार के लिए नहीं आए राजनिती के लिए आए और आप लोग इस नीती को समझ नहीं पाए उसका पज़नाम यह निकल रहा है इसलिए हमारा कहिना है कि भार्षी बैंक हो देखिन उसमें सोना चांदी रखने का प्रावधान हमेशा हमेशा था इसलिए रखना ही चाहिए अन्यसा विसमें बैंक आपके लिए खड़ा है खूब ले लो करज अपने आप यह चुका जाए उनका यह कहना कि मूल कभी भी नहीं देना सुन रहे हो मूल नहीं मूल देना तो आप तो फ्री हो जाएंगे आप सचंत्र हो जाएंगे नहीं तो आप ब्याज देते जाओ प्याज खाने के लिए मिले या ना मिले कि तो गाज देते जाओ वहाँ बैंक खोलने का यह एक मातर इरादा था हूं अर्थ शास्त्र का ज्ञान है ही नहीं इन लोगों को कि तो अर्थ की बात तो करती है वह वैर्थ होता चला जा रहा है इसलिए सभी राष्ट्रों में महंगाई आ सकती है किन्तों संस्कार अभी शेश है भारत कभी वी उस मंदी से घवराता नहीं है क्योंकि उसको अर्थ का सही सही अर्थ जात है अब तो कम से कम आप सोचो कि हमें खर्ज लेकर की कोई काम नहीं करना है क्योंकि वह परतंत्रता क्या एक रास्ता है आपको सत्तर साल हो गये कम से कम परतंत्रता क्या है इसको अच्छे डंग्षे समझने का प्रयास करो और बच्चों को उने विजेशों की अफिशा भेजने की अफिशा से देशी क्या थी उसको पैचानने का प्रयास करो समझ में आ गया दादा भाई नवरोजी की वह किताब पढ़ लेना उने प्रश्ण उठाया कि इसकी क्या वस्क्त विएकों की व्यवस्ता भारत को आर्थिक बोज से हमेशा हमेशा दवाने की यह प्रक्रियती ऐसा उनका निर्नाय है आप लोग कौन सा निर्नाय लेते देख आहिसा पर्मों धर्म की दो परम्पुज संत्चुने आचारी भग्वन विद्या सागर जी महामनी राज जी की समस्त आचारी संग की पर्मपुण साञी लेते देखेऽते ले Sweweborg म Knights committee डया लग्यस की समस्त खारी संगर टूंग में उन्लाय लेख जी ड़ ज Theater दे जा हमेशा की समस्त लक्रियन मंग्टा की म sóज स्ग्वन की सा जी बार धू़ते लेक